आज की केबिनेट की बेठक में बहुत से महत्पूर्ण रिड़ने हुए हैं उनको पात्रता दी है अब गुरू जी के स्थान पर संब्धा शिक्षक हो जाएंगे लेकिन साथ में ये शर्त है कि अगर वो पांच साल में डियेट कर लेते हैं तो अध्यावक संपर्ग में संब्लित हो जाएंगे लोकायुक्त संगठन ने महेशन मुद्गल जी के लिए एक वर्ष की संब्धा नियुक्ती का आगर किया था केमिनेट उसको स्विक्रित किया है लोकायुक्त संगठन में कुछ पदों की निर्मिती के मांग थी उप्पूल सदीक्षक के साथ और निरिक्षक की दसपद स्विक्रित किये गए है विधान सबा सचवाले में भी सुरक्षा गाड़ों की आवश्यक्ता थी मांग थी 33 पदों में से 16 सुरक्षा गाड़ देने का निर्ने हुआ है राजिपाल महोदे का विवका धीन जो कोटा होता है अनुदवान उसमें ब्रद्धी करके अब उसको एक कडोर कर दिया गया है होमगाड के संभागी मुख्याले कुछ संभाग मुख्याले में नहीं थे उसकी सुरक्रिती की गई है नर्मदापुरम चंबाल संभाग और शेडोल संभाग इन तीनों संभागों में भी होमगाड के संभागी कारेले होंगे बोपाल में जो शास्की आवाश आवंट नियम 2000 था उसमें कोई संशोधन किया गया है उस संशोधन के अंतरगत विवकादीन कोटे में कोई बृद्धी की गई है अबी तो पूर में जो दिये हुए है वो ही नीवान साथ मोर मानी सर्वुच नियालय के निर्णे के वज़े स से तीन नई सेंट्रल जैल और बनेंगी उसके अनुमती हुई है वड़वानी नर्सिंगपुर और हुशंगाबाद की जैर्वभाग का प्रस्ताब था इसमें तीन नई केंद्री जैले बनेंगी चावल प्रोसेसिंग एक आईयों पर जो क्रेकर लगता था आज उस क्रेकर को कर से मुक्त किया गया है मुखवंत्री आवास मिशन में इस्टाम शुल्क माब था लेकिन वो साथ हजार था अब क्योंकि उसमें मकान की राशी बढ़ा दी गई है इसलिए एक लाख रुपे तक का उसमें प्रापदान हो गया है इसलिए एक लाख रुपे तक का उसमें परेश्टामसुल्ख से चुट रहेती उनको क्रेकर से मुक्त किया गया है अव कि जमीन अभी मास्टर प्लान के इंतर करत किसी रोड में चली गई-थी उसके बदले में उतनी जमीन की और मांग की गई-थी तो उतनी जमीन देने का निर्णे केमिनेट नियाज कर दिया है कुछ अभी आगर नया जिला बना है उसमें कुछ और जिला का रहे लोगे आवशकता थी आपको डिटेल मिल जाएगा उसमें उन बेग सभी के लिए जिला का रहे लेकर अनुमती दे दी गई है सासन पावर लिमिटेट का एक जमीन संबंधी निर्णे हुआ है 37.3 एकड़ भूमी मेसर सासन पावर लिमिटेट राजस वग को समर्पित करेगा और उक्त भूमी को फिर राजस वग आवंटित करेगा ऐसा निर्णे हुआ है लोग स्वास्त परिवार कल्यान विभाग में कुछ बरिष्ट बहुत एक चिक्सावित और फिजियो तेरपिरिस्ट की आवश्चक्ता थी उनके पद सुईक्रित कर दिये गए हैं एक बहुत महित्पूर निर्णे यह हुआ है कि अभी मद्दप्रदेश सरकार ने जैसा की निर्णे किया है कि निश्चुल के और वित्रित की जाएंगी और वित्रित करने के लिए एक संस्थान और उस सारी चीजों के लिए और उश्चादी उपार्जन विवस्ता को सुद् कि लोगस्वात परिवार कल्यांड इसके अध्यक्स रहेंगे इ Спरकार से मुख्मंद्री जी की इच्छा ती गोश्ना दी राज भस्त्र स्वच्छता मंडल इसका गठन का देट्विए अज यहां पर हुआ है राज भस्त्र स्वच्छता मंडल एक और मंदल का गठन हुआ है मत्वर्देश राजि सिलाई कला मंदल जो सिलाई के कारीगर है उनके लिए लिए ये मंदल काम करेगा हम सबको जानकरी में है के ओवा भोपाल से नागपुर राष्टी राजमार गए उसमें से उविदोला गंज से और इटारसी का जो रास्ता है बारसरकार का जो निर्णे हुआ उसमें ये तैय हुआ कि सीधा बुधनी उशंगाबाद इत्यादी इन तीन-चारों कस्वों को ज सलक आज भी खराब है और कल जाके और ज्यादा खराब हो जाएगी इसलिए राज्य सरकार ने निर्णे लेली आए कि चार-पांच साल इंतजार करने की इस्तान पर राज्य सरकार अपने माध्यम से ही हमारा जो MPRDC है उसके माध्यम से सलक का निर्मान करे तो इसकी अनुमती भी आज यहां पर जारी की गई 88 दशबलम नो एक कडोर की लागत की और मदब्रदेश शलक बिकास प्राइदिकन इस सलक का निर्मान करेगा और विश्वेस्तरी जो आभी पारंपरिक जो रास्ता है यह रास् समय लगेगा दो-तीन साल लगेंगे क्योंकि भारत सरकार के द्वारा वो बनाया जा रहा है इसलिए राइस सरकारी सड़क को अपना बना लेगी जनविजान परिशद में जो कारिकरता काम करते हैं कर्मचारी काम करते हैं उनके मान दे में 25 परिशद की ब्रद्धि की जा र जाता है अभी अनसूचित जन जाती के दिवाग के अंतरगत अशास्की कुछ संस्थाएं संचालित होती हैं पहले उनको सो प्रिशत अनुदान मिलता था प्रिवीसमें उसको 75 प्रिशत कर दिया गया था आज पुना ये निर्णे हुआ है कि उनके लिए सो प्रिशती परियोजना सरकार की है जिसमें नर्मदा चिप्रा नदी को आपस में जोड़ा गया है वो परियोजना पर बहुत इद्युस्तर पर काम चल रहा है और नवमर के अन्तिता को से वो योजना पूरी हो जाएगी आगे अब जाकर के उसके विस्तार का भी काम प्रारम कर रहे है और उसके विस्तार से आगे सिचाई की सुवधाएं तैयार करना तो उसके लिए एक प्रेजेंटेशन विवाग के नर्मदा काड़ी विकास द्वारा दिया गया था और उसके लिए जो आने वाले समय के लिए योजना तैयार किये 235 कडूर की वो योजना का भी आज यहां सरकार के द्वारा अनुदन किया गया है मालवा सूखा नहरा है और आने वाले समय में जो मुक्वंत्री जी की महिशा है कि नर्मदा जी के पानी से मालवा अंचन के 7 लाख हेक्टेर एरिये में सिचाई संसादन उपलवद कराना है उस दिशा म में पैच व्यवबरतन परियोजना के लिए 1733 कड़ो रुपे की पुन्रिक्षित प्रशास की सुख्रती जारी की गई है सिचाई की सुविधा प्रदेश में तेजी से वड़ी है और आगे निरंतर वड़ती रहा है इसके लिए एक बड़ा काम होगा यह राजगर्ज लेक मध्यम सिचाई Πरयोजना की राशी 3307 की प्रशास की सुक्रती जारी की गई है माही प्रहईद सिचाई परयोजना की 834 कड़ोर की पुन्रिक्षित प्रशास की सुख्रती और निवेश निकासी की अनुमति दी गई है एक और महत्पूर्ण एड़ने हुआ है मोलानाय आजा गर्ण कोई नहीं होती हो भारा सरकार इसके पूरा पैसा दें लेकि उनने दो आधार हम को बताएं जमीन दी दियों और संस्क्रियत विश्विद्यालइ वन रहा हुश दिवया विश्वी ये जमीन दी अधिकूर बा tyrण सरकार के विश्विद्याले विभागत दी गरीए गही है। इसके बाद भी उर्दू भाषा लेगा के विकास के लिए काम हुश सरकार यह चाहती है … इसलिए उसको गंभीरता से लेते हुए सरकार ने लिया कि इनको भी निशुल के वहाँ पर इनको भूमी दी जाएगी। इसलिए पदों की आवश्यक्ता थी तो वहाँ उसके लिए पद भी सुईकृत किये गए हैं ताकि हमारा अभ्यारण ठीक से व्यवस्तित रूप से संचालित हो सके। सिंग्रोली में हवाई अड़े की बहुत आवश्यक्ता थी इसके लिए SPV का गठन किया गया है सिंग्रोली एयरपोर्ट है कार्पूरेशन लिमिटेट ये वहाँ पर नीजी निवेश्कों से सयोग लेगा राजिसरकार का भी उस महिस्तर आएगा और वहाँ पर एयरपोर् सिंग्रोली आज केबिनिट त्वारा किया गया है वहां की और जो निर्णे हुए हैं वह हम आपको एक और महत्पूर में मांग जो गबालियर की रहती थी लोहा मंडी की भूमी बाली उसका भी आज निर्णे हुआ है कि वह जमीन राजस वाग द्वारा उनकी जो पंजिक् झाजस करई जो झाल्या कर दो कि प्राइब है